दूस्तोर कल मॉर्निंग से ही शोशल मीडिया के हर एक प्लेटपर्म पर सिर्फ सौंग जूंकी और उनके गल्पेंट की बात हो रही है और लगाता है सौंग जूंकी ट्वीटर पर ट्रेंट कर रहे हैं जिसका सबसे बड़ा रीजन है कि सौंग जूंकी एयरपोर्ट पर अपनी नॉन कोरियन गल्पेंट के साथ नजर आए और जब मीडिया ने इस बारे में सौंग जूंकी से पूछा तो उन्होंने वोल्ट या कहीं के फिल्मी अंदाज में अपनी गल्प्रेंट को मीडिया से इंट्रोड्यूस कराया तो मैं आपको इस इंट्रस्टिंग न्यूस के बारे में डिटेल में बताऊं उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए साथी नोटिफिकिशन पे लबी ओन कर लीजिए जिससे के पॉप या के ड्रामा की कोई भी निउज आपसे मिस ना हो दूस्तो अगर आप एक के ड्रामा लवर हैं तो आपने संग्जुंकी का कोई ना कोई ड्रामा तो देखा ही होगा और जबसे संग्जुंकी का न्यू के ड्रामा रीबॉन रिच रिलीज हुआ है जब से संग्जुंकी लगातार सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं हलांकि काफी टाइम से उनके सीक्रेट रिलेशनशिप की बाद भी मीडिया में आ रही थी जिसके बाद कल मॉर्णिंग में संग्जुंकी एरपोर्ट पर कैप्चर किये गए जहां उनके साथ एक लेडि भी थी जिसके बाद में पूचने पर संग्जुंकी ने कहा कि वो उनकी गर्ल्फरेंड है ये कहका संग्जुंकी वहाँ से चले गए जिसके थोड़े देर बाद संग्जुंकी की कमपनी ने कनफर्म करते हुए ओफिशल स्टेट्मेंट रिलीज किया जिसमें कहा गया कि संग्जुंकी काफे टाइम से एक रोमेंटिक रिलेशनशिप में है और उनकी गल्फरेंड नौन कोरियन यानि ब्रेटिश पुमेन है जो अभी सेंगापुर में रहती है आगे मीडिया ने ये भी कनफर्म किया कि संग्जुंकी इस लेडी से 2021 में अपने किसी फ्रेंड के पार्टी में मिले जिसके बाद दोरा अच्छे दोस्त बन गए और अब संग्जुंकी ने अपने रिलेशनशिप की ओफिशियल एनौस्मेंट कर दी है जिसके बाद उनके फैंस उनके लिए काफी हपी फील कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इतने टाइम से अकेले रह रहे हैं संग्जुंकी की लाइफ में कोई लविंग परसन आया है जिसे संग्जुंकी ने खुद मिलाया है इसका मीनिंग तो यही है कि संग जूंकी अपनी गर्ल्फरेंड के लिए काफी सीरियस हैं और जल्दी शादी के एनॉंसमेंट भी कर सकते हैं हलाकि एयरपोर्ट पर उनकी गर्ल्फरेंड का फेस रिवील नहीं हो पाया क्योंकि उन्होंने मास्क वियर्ट कर रखा था लेकिन इस न्यूज के आने के बाद हम अपनी केडामा दोस फेमली की तरफ से संग जूंकी और उनकी हैपी लाइप की विश करते हैं और उम्मीद करते हैं कि वो ऐसे ही खुश रहें तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को लाइक और शियर करना मत भूलिएगा हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में टिल रेन टेक क्यर एंट सारंगे हो